सो हे गाइस, कैसे हो सभी। आज हम बात करने वाले हैं free fire max के बारे में। तो बहुत सारे ऐसे मैंने वीडियो देखे जहां पे बताया जा रहा है कि free fire max भी बैन होने वाला है। तो इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं और कुछ एग्जांपल भी देने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहना और चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करने वाले हैं free fire के बारे में। तो आपको पता होगा कि free fire ban में बहुत दिन हो गया भाई, और ऐसा उसके बारे में कोई भी स्टेटमेंट भी नहीं आया कि free fire आखिर बैन क्यों हुआ और ये वापस आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन बाद में जब अपडेट, एक अपडेट आया तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं हुआ, अपडेट आराम से गेम के अंदर ही हो गया। लेकिन दूसरा अपडेट जब आया तो उसके बाद free fire नॉर्मल जो free fire था वो अपडेट ही नहीं हो रहा था, मतलब आप अपडेट ही नहीं कर सकते। जो free fire max था उसी को आप अपडेट करके उसी में आप गेम प्ले कर सकते हो, ऐसा था। एंड उसके बाद से free fire max के अंदर ही आपको सब कुछ करना था, मतलब free fire max ही उसके बाद अब से अभी से चल रहा है, free fire गायब हो गया और free fire तो आएगा ही नहीं भाई, अब ये समझ लो कि आएगा ही नहीं। और free fire max पे भी खतरा मंडरा आ रहा है, क्योंकि आपको पता होगा BGMI और पबजी का एग्जांपल आप ले लो। पबजी क्या हुआ था कि बैन हुआ था इस रीजन से क्योंकि चाइना के अंदर डाटा जो था, इंडियन डाटा, वो एक्सपोर्ट हो रहे थे, या कह सकते हो ऐसा लीक वगैरह कुछ सीन हो रहा था, गवर्नमेंट का यही कहना था, और इसी वजह से पबजी को बैन किया गया। लेकिन पबजी वाले माने नहीं और वो BGMI मतलब पबजी को ही BGMI बना के इंडिया में फिर से लाए, लेकिन फिर से BGMI को भी बैन कर दिया गया इसी रीजन को बता के। जबकि BGMI वाले का कहना है कि ऐसा हमारी तरफ से कोई भी चीज़ नहीं किया गया है, ना ही हमने कोई डाटा वगैरह लीक किया है। तो पता नहीं गाइस क्या बताएं यार, गवर्नमेंट को क्या दिक्कत चल रही है, क्या दिक्कत हो रहा है। गेमिंग कम्युनिटी एक, एक तरीके से समझो जिस, जिस तरीके से बढ़ रहा था उसी तरीके से गिर रहा है अभी त-, मतलब ये समझ सकते हो। ये स्पोर्ट इतने अच्छे जा रहे थे और बहुत सारे ऐप आ रहे थे जो टूर्नामेंट होस्ट वगैरह कर रहे थे, लाइक गेम डॉट टीवी और भी बहुत सारे थे, लेकिन अभी सब कुछ खत्म हो चुका है। गेमिंग से रिलेटेड जो भी है सब कुछ खत्म हो चुका है। अब यहाँ पे आप ये एग्जाम्पल मत देना कि माइनक्राफ्ट है, लूडो है, ये सब तो ये सब छोड़ो, बैटल ग्राउंड की मैं बात कर रहा हूँ। तो बेसिकली अभी बात करें तो free fire नॉर्मल जो अपना free fire max है, इसका भी चांस बन सकता है कि ये भी बैन हो सकता है। अब ये इसकी पॉसिबिलिटी कब तक है, बैन होगा तो कब तक हो सकता है, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है, क्योंकि ये आज भी हो सकता है, कल भी हो सकता है और परसों भी, या कह सकते हो दो साल एक डेढ़ साल के अंदर भी हो सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से चांस है कि होगा ही होगा, क्योंकि इसको लेकर आपको बता दें बहुत सारे लोग हैं जो कि पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, डेट तो कोई भी कंफर्म नहीं बताएगा कि क्या क्यों हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है। अब इसके बाद से जो तीसरा दौर आएगा या चौथा दौर, जब आ, कुछ यहाँ पे चाइनीज ऐप बैन की जाएंगी, उसके अंदर देखना बनता है कि इसकी क्या free fire max को भी बैन किया जाता है। तो अगर उस टाइम अगर free fire max को भी उसमें इंक्लूड कर लिया जाएगा तो समझ लो कि free fire max भी गया। और यहाँ पे एक और चीज़ मेरे को अंदाज़ा लग रहा है, क्योंकि आपको पता चल रहा होगा कि अभी गेम के अंदर बहुत रेयर रेयर आइटम आपको रिटर्न देखने को मिल रहा है। लाइक अभी बात करें तो अपना जो क्रिमिनल सबसे अमेजिंग था, सबसे जो आ, कह सकते हो रेयर था, वो यहाँ पे आ गया। और सुनने में ये भी आ रहा है कि आपको और बाकी के जो तीन या चार है ऐसे क्रिमिनल वाले, वो भी आपको रिटर्न में देखने को मिलने वाले हैं। तो समझ सकते हो कि यहाँ पे जो रेयर रेयर आइटम है वो सबको आपको दे रहे हैं। और इसका बेसिक फंडा बनता है कि भाई वो सब कुछ आपको देंगे, उससे डायमंड आप खरीदोगे, उन्हें निकालोगे अपने आईडी के अंदर और अपना आईडी आप रेयर बनाओगे। लेकिन ये बात बता, बता दें आपको कि ये सभी करने के बाद हो सकता है कि free fire max भी बैन हो जाए और उसका कोई मतलब नहीं बनता है कि आपका आईडी कितना ज़्यादा रेयर है और आप कितने रेयर आइटम निकाल के रखे हो, क्योंकि free fire max ना रहेगा ना ही free fire रहेगा। और दूसरी चीज़ ये कि आप वीपीएन से भी नहीं खेल सकते हो, क्योंकि जब इंडिया से बैन हो जाएगा तो आप वीपीएन से भी नहीं खेल पाओगे। और मैंने कुछ देखा, कुछ सर्वर्स के अंदर लॉगिन नहीं हो रहे थे उस उस टाइम पे, बट अभी सिंगापुर या कुछ सर्वर्स के अंदर लॉगिन हो जा रहे हैं। तो ट्राई करेंगे गाइस कि दूसरे सर्वर में भी खेल ले, बट देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन अभी इसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, कंफर्म नहीं है कि free fire max ban हो जाएगा। तो बस यहाँ पे यही कहूँगा कि आप लोग चिल मार के खेलो, खेल रहे हो खेलो, लेकिन ज़्यादा इन्वेस्ट मत करो, समझ रहे हो। इन्वेस्ट करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा टॉपअप वगैरह मत करो, ज़्यादा आइटम मत निकालो, ठीक है। आराम से गेम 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 को गेम की तरह खेलो, यही सबसे अच्छी बात है। और जितने भी रेयर आइटम आ रहे हैं उनके चक्कर में आप देख रहे हैं बहुत बंदे, भाई क्रिमिनल आ गया निकालो यार, दस हज़ार का टॉपअप करो, बीस हज़ार का टॉपअप करो, सब निकाल डालो भाई। निकाल के करोगे क्या जब free fire max या free fire रहेगा ही नहीं। तो सिंपल बात है, मैंने यहाँ पे ये बता दिया और बहुत सारे लोग यही बता रहे हैं। तो सिंपल बात है भाई, अभी कोई इसके बारे में ऑफिशियल चीज़ नहीं है। और एक चीज़ भाई समझ लो, पबजी के सीन पे क्या था कि पबजी बैन हुआ तो इसके ऊपर बीजीएमआई पबजी की तरफ से स्टेटमेंट भी कुछ आए थे, स्टेटमेंट आए थे, बीजीएमआई बैन हुआ है तब भी यहाँ पे बता रहे हैं कि मैंने हम कंफर्म बात करने की कोशिश कर रहे हैं गवर्नमेंट से, जल्दी ये मसला सॉल्व हो जाए। लेकिन यहाँ पे free fire के केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। जब free fire ban हुआ तो भाई कोई स्टेटमेंट नहीं आया और धीरे से यहाँ पे मतलब कह सकते हो धीरे से जो free fire के ऑफिशियल साइट्स वगैरह या यार इंस्टाग्राम वगैरह वो सब कुछ चेंज करके नॉर्मल free fire max कर दिया गया। तो उसके बाद क्या होगा गाइस, free fire जब मैक्स भी बैन हो जाएगा तो कुछ भी स्टेटमेंट नहीं दिया जाएगा कि क्या होगा क्या नहीं हुआ और आपके आईडी वगैरह के साथ क्या सीन होगा। तो भाई सिंपल कहूँगा, इन्वेस्ट कम करो, गेम को गेम की तरह खेलो और कुछ नहीं। बाकी इस वीडियो को शेयर कर देना और मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.